हाँ, हुई हैं और बाहर की जो परिस्थिति है वो बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। वो अभी भी जो रैपिड एक्शन फोर्स है और सेंट्रल फोर्स है वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको कंट्रोल में लाए।
দিদি, আমরা যখন
সকাল থেকে পুলিশকে তেষট্টিটা কমপ্লেন হয়েছে ইলেকশন কমিশনের কাছে। Not a single one action is been taken. But আমরা কোর্টে যাব, আমরা লিগালিও অ্যাকশন নিচ্ছি।
দিদি, রুকুনুদ্দিন সাহেব সকালবেলা এজেন্টদের নিয়ে এসেছিলেন, বলেছেন তাদের কাগজ বৈধ নয় বলে তাদের আবার সরিয়ে দেওয়া হয়েছে।
সেটা কারা সরিয়েছে? পুলিশ ফোর্স করছে। এটা সেন্ট্রাল থেকে যারা এসেছে তাদের ইনস্ট্রাকশন, আমি ওদের দোষ দিই না। It is they are been instructed by the home ministry.
বলছে এরপর কি হবে জানি না, ভোট শেষ হয়ে যাবে।
ছাড়ো তো, অত কোনো কারণ নেই। নন্দীগ্রামে ওরা হ্যাবক ভোটে হারবে, অত চিন্তা করার কোনো কারণ নেই। হ্যাবক ভোটে হারবে। আর এগুলো যারা আছে তারা দেখো সব একটাও বাংলাতে কথা বলছে না। They are not local people, outsider.
হিন্দিতে কথা বলা লোক দিদি বাইরে।
সব outsider. They came from Bihar, U P, outsiders, goons, and they are protected by the central forces.
And they are raising slogans, Didi. They are raising slogans right outside the booth.
Ask the election commission, don't ask me ভাই। ভাই আমরা অনেকবার সকাল থেকে পঞ্চাশ বার তেষট্টি।
तो Mamata Banerjee यहाँ पर अब ये कह रही हैं कि आयोग ने कोई कार्रवाई नहीं की। इससे पहले चुनाव आयोग से उन्होंने कई बार शिकायतें भी की, लेकिन एक बात का जिक्र जो वो यहाँ कर रही हैं कि जो लोग हंगामा कर रहे हैं वो बाहरी हैं, बांग्ला नहीं बोल रहे हैं। इंद्रजीत, ये बड़ा आरोप Mamata Banerjee की तरफ से, बाहरी तत्व जिनका जिक्र वो बार बार इससे पहले भी कर रही थी कि बीजेपी के बाहरी लोग दाखिल हो रहे हैं, नंदीग्राम में डिस्टर्बेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, एक बार फिर उसी आरोप को दोहराती हुई।
Mamata Banerjee ने सीधा सीधा ये आरोप लगाया कि आ, कि बाहरी लोग हैं, उनको लाया गया है और वो यहाँ पे जो सिचुएशन है, जो गड़बड़ी है, उसको गड़बड़ करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने पूछा कि क्या आपने इलेक्शन कमीशन को ये बात बताया? बनर्जी ने कहा जी हाँ, हम लोगों ने सुबह से बहुत सारा कंप्लेंट इलेक्शन कमीशन को किया है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कोई जो स्टेप है वो नहीं उठाया है। और जब Mamata Banerjee अंदर बैठ के ये कह रही है, Mamata Banerjee कह रही है कि जो बीजेपी है वो बौखला गई है और यही कारण है कि इस तरह का सिचुएशन किया जा रहा है।
नहीं इंद्रजीत, एक बात समझाइए, क्योंकि आप ग्राउंड पर हैं।
आप देख
इंद्रजीत, एक बात समझाइए, ये पोलिंग बूथ है, यहां पर जो लोग भी आएंगे उनके पहचान पत्र देखे जाते हैं, वोटिंग I D card देखे जाते हैं, उसके बाद एंट्री मिलती है।
और यहाँ पर तो वैसे भी इंतजाम बाकी जगहों के मुकाबले ज्यादा किए गए हैं, तो Mamata Banerjee की जो ये आरोप है, ये इशारा किसकी तरफ है?
और दोनों ही पार्टी लाइन।
আমাদের বুথে বহিরাগত এসছে, ওদেরকে যেতে বলুন, আমরা কেন যাবো? আমরা এখনো ভোট দেইনি, আমরা কেন যাবো? ওরা
बहिरागत को भगाइए, बहिरागत को भगाइए, बहिरागत को। वो लोग बाहर का आदमी यहाँ आया, बंदूक रिवॉल्वर लेकर आया, बंदूक बंदूक रिवॉल्वर।
কোথাকার ভোটার আপনি? ভোট আপনি ভোট দিয়েছেন?
আমি এই এই এলাকা এইখানকার, হ্যাঁ দিয়েছি, দেখুন ভোট দিয়েছি আমি, আমার আছে এই যে পরিচয় এইখানকারই ভোটার।
আপনার পরিচয়পত্র কোথায়? এখানকার ভোটার। আপনারা সকালে ভোট দিতে পেরেছেন?
হ্যাঁ, আর সকালে আমাদের বাধা দিয়ে, আমরা বিজেপি কর্মী, আমরা জয় শ্রীরামের লোক আছি, আমাদেরকে ভোট দিতে দেয়নি।
আপনার আপনারা কি বিজেপির কর্মী? ওরাও তো ওরাও তো ওরাও তো বলছে ওরাও तो बोलছে যে वो लोग भी कह रहे हैं कि वो इसी गांव का बासिंदा है।
हम लोग को सुबह वोट देने नहीं दिया, वो लोग बाहर का आदमी है दिया है,
नहीं नहीं, आपने तो वोट दिया है, के लिए आया है, वोट दिया है।
पुलिस, हम लोग पुलिस वोट दिया।
आप देख सकते हैं दोनों ही तरफ में, देखिए दोनों ही तरफ में लोग लोगों में कितना आक्रोश है और बीच में पुलिस है।
देखिए डंडा लेकर आया, देखिए डंडा लेकर आया।
दोनों तरफ दोनों पार्टियों के समर्थक स्लोगन दे रहे हैं और बीच में लोग हैं, बीच में पुलिस है। पुलिस दोनों को रोकने की कोशिश कर रही है और अंदर Mamata Banerjee खुद डटी हुई है पोलिंग स्टेशन के अंदर और महिलाएं भी काफी तादाद में आप आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं उधर महिलाएं भी स्लोगनियरिंग कर रही हैं। तो काफी आ, काफी परिस्थिति जो है वो सेंसिटिव बन चुकी है इस वक्त और किस तरह से इस परिस्थिति पर काबू पाया जा सकता है यह सबसे बड़ा सवाल है। आ, सेंट्रल फोर्स के कुछ कुछ जवान आ, हमें दिख रहे हैं रैपिड, जो सिर्फ चार ही सेंट्रल फोर्स के जवान हैं जो बूथ के अंदर है और बाहर जो है वो रैपिड एक्शन फोर्स है। ये देख सकते हैं रैपिड एक्शन फोर्स के जो जवान है लाठी के साथ वो खड़े हैं।
इंद्रजीत, एक बार ये समझाइए, इंद्रजीत, जो आरोप Mamata Banerjee ने लगाए हैं अभी, इंद्रजीत ये समझाइए, ये पोलिंग बूथ है, यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड देखकर लोगों को एंट्री मिलती है, गांव का इलाका है, लोग चेहरे से एक दूसरे को पहचानते हैं, किसका जिक्र हो रहा है, कौन बाहरी लोग हैं, कहां किस तरफ Mamata Banerjee का इशारा है?
और देखिए Mamata Banerjee सीधा सीधा आरोप बीजेपी पर लगा रही है, ये कहते हुए कि बीजेपी के जो समर्थक है वो जो तृणमूल के समर्थक हैं उनको रोक रहे हैं और उनको अपना मतदान करने नहीं दिया दे रहे हैं। हमने जब इस गांव में आ, हम Mamata Banerjee के कॉन्वॉय के साथ जब आए तो वहां पे कुछ लोग थे अंदर जो ये कह रहे थे कि सुबह से उन्हें वोट डालने नहीं दिया गया है और वो तृणमूल के समर्थक है, वो सीध खुला ये खुला ये कह रहे थे। और उसके साथ साथ ये भी कह रहे थे कि तृणमूल के जो पोलिंग एजेंट है उनको कल रात को यहां से धमका के निकाल दिया गया है और आज सुबह से कोई पोलिंग एजेंट नहीं था। जब हम लोग पोलिंग स्टेशन के पास आए, क्योंकि ये पोलिंग स्टेशन जो है वो मेन रोड जो है उससे काफी अंदर है, और जब Mamata Banerjee का काफिला आ, कुछ अंदर तक पहुंची, उसके बाद व्हीलचेयर में उनको अंदर लाया गया कुछ किलोमीटर, तब जब हम पोलिंग स्टेशन तक आए, एक बार फिर से आपको पोलिंग स्टेशन दिखा देते हैं। ये पोलिंग स्टेशन के पास जब हम आए तब यहाँ पे हम लोगों को दूसरा एक वर्ग मिला जो लोग यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे, ये कहते हुए कि पहले जो जिन लोगों से हम लोग बात कर रहे थे और जो ये आरोप लगा रहे हैं कि उनको वोट नहीं दिया डालने दिया गया है, वो बाहरी है। तो मेरे दाहिने तरफ इस वक्त जो लोग हैं वो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो तृणमूल के समर्थक हैं और वो कह रहे हैं कि उनको वोट डालने नहीं दिया गया है। मेरे बाएं ओर जो है समर्थक है वो बीजेपी के समर्थक है और वो कह रहे हैं कि उन्होंने वोट डाल दिया है, लेकिन बाहर के गुंडे आके उनको यहाँ पे यहाँ की जो शांति है वो नष्ट कर रहे हैं। अब आपने जो सवाल पूछा कि जो वोटर है।
जी ठीक है इंद्रजीत, आप नजर बनाए रहे हैं, वहां पर अफरा तफरी जबरदस्त दिखाई दे रही है और Mamata Banerjee बड़े आरोप लगा रही हैं कि बाहरी लोग हैं जो यहां पर अशांति पैदा कर रहे हैं। एक ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, लेकिन लगातार चुनाव पर नजर हमारी बनी हुई है। फौरन लौटेंगे अपडेट्स के साथ, देखते रहिए aaj tak.